So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys बिल्कुल कल जो हमने डिस्कशन किया था BAJAJ HINDUSTAN और VISHWARAJ SUGAR को लेकर, वो बिल्कुल यहाँ पर सही हुआ है। स्टॉक ने दमदार रिटर्न दिए हैं। जैसे हमने कहा था कि गवर्नमेंट कुछ ना कुछ यहाँ पर बड़ा करने वाली है और बिल्कुल अनाउंसमेंट हो गई है। गवर्नमेंट हालांकि पहले से हिंट दे रही थी कि यहाँ पर एक बड़ा मूव लिया जा सकता है शुगर इंडस्ट्री के लिए और वो हमें देखने को मिला। सो गाइस पहले हम सोर्सेस के हिसाब से बात कर रहे थे। पहले मैंने कहा था कि सोर्स है, बट यहाँ पर अभी ये जो चीज़ है सोर्स यहाँ पर कहते हैं, पर कई लोग उस पर यकीन नहीं करते क्योंकि कहीं ना कहीं सोर्स गलत भी हो जाते हैं। बट यहाँ पर कंफर्म हो गई है न्यूज़ और बिल्कुल उस न्यूज़ का इम्पैक्ट इन शेयर्स पे पड़ा है। BAJAJ HINDUSTAN तो बिल्कुल बढ़ना ही था क्योंकि यहाँ पर कंपनी ऑलरेडी कई बड़े यहाँ पर आगे कदम उठा रही है। इन्होंने हाल ही में, अ, जो ओवरड्यूज़ अपने पूरे कंप्लीट किए हैं इंस्टॉलमेंट के साथ, वो जो बचे कुचे जो पैसे हैं उनके लिए भी यहाँ पर कुछ स्ट्रैटेजीज बनाई जा रही है कि जल्द से जल्द वो पैसा पूरा दे दें। सो गाइस BAJAJ HINDUSTAN SUGAR तो बिल्कुल यहाँ पर एक क्वालिटी स्टॉक अब बन गया है। यहाँ पे अगर देखें day by day upper circuit लग रहा है 18.85 रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। यहाँ पर रिटर्न्स की बात करें 1.70 रुपीज़ के अराउंड एक अच्छी बढ़त देखने को मिली nine point ninety, ninety, ninety one percent के हिसाब से। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक काफ़ी अच्छे मूवमेंट यहाँ पर मूव्स बता रहा है। पिछले एक महीने में आप देखोगे आठ रुपये जीरो पाँच पैसे तक का रिटर्न दे चुका है। 74.54% के हिसाब से रिटर्न है। थोड़ा कंसोलिडेट किया इसने कुछ दिन, बट यहाँ पर फाइनली आज बड़ा धमाका हो गया। न्यूज़ है बिल्कुल हाँ, यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उन्होंने क्या किया है, sugar stocks climb as government cuts GST on ethanol. तो गाइस गवर्नमेंट ने ethanol के ऊपर यहाँ पर जीएसटी कम कर दी है, जिसकी वजह से शुगर शेयर्स में रैली हमें देखने को मिली है। और गाइस बिल्कुल कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी हमें देखने, देखने होंगे। अ, यहाँ पर लोग पॉजिटिव हैं इन शेयर्स को लेकर, क्योंकि यहाँ पर पहले जो कम्युनिटी सेंटिमेंट के आंकड़े थे पैनी शेयर्स को लेकर थोड़ा डगमगाते थे, बट अभी की बात करें तो पॉजिटिव है। 90% लोग पॉजिटिव नजर आएंगे गाइस। 90% लोग पॉजिटिव, यानी अगर देखें 79% बाय के लिए कह रहे हैं और 11% लोग होल्ड के लिए। तो बिल्कुल यहाँ पर एक अच्छी बात है। तो बिल्कुल धमाका आज हो गया है। जो लेवल्स हमने पहले डिस्कस किए थे वो लेवल्स यहाँ पर ब्रेक हो गए हैं। पहले भी कंसोलिडेट किया था, उसके बाद एक अच्छा मूव इसने बताया। आ, फिर हमें लग रहा था कहीं ना कहीं कि ये गैप फिल करने की कोशिश करेगा। यहाँ पर जो गैप पेंडिंग था उसे ये फिल करने की कोशिश करेगा। आ, और बट यहाँ पर मैंने दो चीज़ें बताई थी कि या तो ऊपर की ओर ये चले जाए, थोड़ा जूम कर लेता हूँ गाइस, तो आप देख सकते हो या तो ये ऊपर की ओर इस गैप को फिल कर दे या फिर ये नीचे की ओर आ जाए। नीचे की ओर अगर इस बॉक्स को ब्रेक करता है, यहाँ पर एक बॉक्स क्रिएट हो गया था, इस बॉक्स को अगर ये क्रिएट नीचे की ओर ब्रेक करता है तो इस लेवल तक आना कंफर्म है। अगर ऊपर की ओर ब्रेक करता है तो ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड जाना कंफर्म है। तो बीस रुपये का लेवल ही क्यों, ऊपर की ओर बीस रुपये का लेवल ही क्यों इतना इम्पोर्टेंट था, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक ट्रेड लाइन भी यहाँ पर बनाई हुई है और यहाँ पर जो है ट्वेंटी रुपीज़ का जो लेवल है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था हमारे पास, है हमारे लिए अभी भी है। और गाइस कल अगर इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया तो बिल्कुल कल से और बड़ी तेज़ी इन शेयर्स में आएगी और कहीं ना कहीं यहाँ पर मार्केट का भी सपोर्ट रहा, मार्केट भी आज पॉजिटिव था जिसकी वजह से बड़े मूव्स हमें देखने को मिले हैं इन पर्टिकुलर शेयर्स में। और गाइस वही अगर देखें इसमें आप देख सकते हो वन वीक के टाइम फ्रेम पर तो काफ़ी कुछ चीज़ें समझ में आपको आ जाएगी कि ट्वेंटी रुपीज़ का टारगेट लेवल हमारे लिए इतना क्यों इम्पोर्टेंट है, वही क्यों हम टारगेट यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे काफ़ी टाइम से। तो यहाँ पर आप देखो ट्वेंटी फोर रुपी के लेवल से स्टॉक में एक बड़ा फॉल आया, बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक में गिरावट रही और गिरते गिरते स्टॉक यहाँ पर बारह रुपये के अराउंड यहाँ पे आ गया है। फिर उसके बाद स्टॉक ने और कंटिन्यू किया, कंटिन्यू करते करते स्टॉक ऊपर की ओर आया और यहाँ से आप देख सकते हो गाइस यहीं से रिजेक्शन लेके फिर शेयर नीचे आया और फिर यहाँ पर एक सपोर्ट लिया। तो गाइस यहाँ से स्टॉक नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया तो ऊपर गया। तो यहाँ पर एक पैटर्न ही क्रिएट कर रहा था। जब यहाँ से सपोर्ट लिया तो यहाँ पर बिल्कुल हमें एक सपोर्ट मिल गया था, ऊपर से एक रिजेक्शन मिल, लेवल मिल गया था। तो यहाँ पर बिल्कुल इस रिजेक्शन लेवल पे आसपास तो ये जाएगा ही जाएगा। और वही आप देख सकते हो ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड ये शेयर गया। तो ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड ये तो आ चुका है, बट इसे परफेक्ट तरीके से अगर ब्रेक करता है तो ये twenty twenty, twenty two rupees का लेवल है और ये लेवल है ट्वेंटी फोर रुपीज़ का, तो ये टारगेट भी हो गया। और ट्वेंटी रुपीज़ के लेवल तक तो ये ऑलरेडी आ गया है, फिर उसके बाद बाईस रुपये, तो ऐसे लेवल यहाँ पर हमारे अचीव हो सकते हैं। और गाइस इससे भी बड़े टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक पैटर्न क्रिएट हुआ, एक falling wedge type pattern create हुआ। यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम हुए शेयर में, एक ब्रेकआउट मिला है और यही से सस्टेन करके लग रहा है कि ये ऊपर की ओर जाएगा। और थर्टी रुपीज़ के अराउंड का ये लेवल रहेगा हमारा, बिल्कुल यहाँ पर ये शेयर अचीव कर सकता है गाइस। और वही अगर देखें काफ़ी बड़े टाइम फ्रेम पर भी, और यहाँ पर सपोर्ट लेके चार सौ रुपये तक गया था, तो यहाँ पर जो सपोर्ट ले रहा है तो बिल्कुल ये चार सौ रुपये तक जाने की पूरी कोशिश करेगा। तो यहाँ पर बिल्कुल लेवल है तीस से चालीस रुपये तक तो यहाँ पर रैली आएगी आएगी। और गाइस जो VISHWARAJ SUGAR INDUSTRIES LIMITED यहाँ पर जो सेकंड शेयर है हमारा, उसने भी बेहतरीन रिटर्न दिए हैं।
यहाँ पर ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड शेयर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। वन पॉइंट नाइन्टी रुपीज़ के अराउंड बढ़त है टेन पॉइंट इलेवन परसेंट के हिसाब से। प्योर प्राइस एक्शन पर वर्क चल रहा है। यहाँ पर लास्ट वन मंथ की बात की जाए तो फोर पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर आपको ये रिटर्न देता हुआ नजर आएगा एक महीने में twenty nine point thirty seven percent के हिसाब से। और वॉल्यूम भी तगड़ा है, वन करोड़ के अबव की डिलीवरीज उठाई गई हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में नाइन्टी वन परसेंट लोग बाय करने के लिए कह रहे हैं, नाइन्टी प्लस परसेंट लोग यहाँ पर अभी भी पॉजिटिव है। जैसे मैंने आपने BAJAJ HINDUSTAN में देखा और यहाँ पर भी पैटर्न वही बन रहा था, falling wedge type pattern day one time frame पर, और परफेक्ट प्योर प्राइस एक्शन है। रिजेक्शंस लेवल थे, सपोर्ट लेवल्स थे, ब्रेकआउट मिला, स्टॉक ने सस्टेन किया और बिल्कुल लगा दिया तगड़ा हाई। और वही बात की जाए तो यहाँ पर भी आप देखो एक double bottom type pattern create हो रहा था और यहाँ पर आप देख सकते हो अपसाइड डाउन्स मोमेंटम थे, सपोर्ट था नीचे की ओर और ब्रेकआउट मिल गया है। तो कल इन लेवल्स के इस जोन के अंदर जाने की इसकी, अ, कोशिश तो यहाँ पर कामयाब रही है। तो ट्वेंटी फोर रुपीज़ का टारगेट आने वाले कुछ दिनों के लिए आप रख लो, ट्वेंटी फोर रुपीज़ का टारगेट रख लो। Guys as a long term के बेसिस पे खरीद कर रखा है तो बिल्कुल लेके भूल जाओ, देखो भी मत, लॉस हो रहा है प्रॉफिट हो रहा है, अ, कहीं ना कहीं तो ये शेयर जाएगा ही जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट के जो स्टेप्स उठाए जा रहे हैं बड़े बड़े उससे ही पता चलता है। यहाँ पर काफ़ी बड़ा फॉल आया था, एक टाइम था, बट अभी रिकवरी की ओर जा रहा है। सो अब बात करते हैं हमारे बोनस शेयर की। शीला फॉर्म लिमिटेड इसका नाम है और two hundred and fifty, two thousand five hundred and ninety one rupees के अराउंड ट्रेड करता है। सेवन पॉइंट ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक गिरा है स्टॉक। यहाँ पर वन एच टू वन का आपको बोनस दे रहा है। कल मौका है आपके पास, यहाँ पर ट्वेंटी वन दिसंबर है कल, सॉरी गाइस कल ट्वेंटी दिसंबर है, बीस तारीख को अगर आप बाय करते हो, क्योंकि इसकी एक्स इक्कीस दिसंबर एक्स बोनस डेट है, तो कल बाय करोगे तो बिल्कुल वन एच टू वन का बोनस आपको मिल जाएगा। सो, काफ़ी कुछ बातें इस पर्टिकुलर वीडियो में हो गई है। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले गाइस एक बार खुद का एनालिसिस भी आप कर लेना। Thank you.